वेल्कम तो आग यूट्यूब चैनल तो जैसे कि हमने प्रिवेस वीडियो में क्लासिफिकेशन अब किंग्डम प्लांटे स्टार्ट किया था तो उसमें हमने कवर करेंगे जीम्नोस पर्म और एंजियोस पर्म और उसके साथ जो कौटी डागनूनस है कौटी डेलनस है और मोनो कोटर डाइकॉट है उसके साथ आज हम लोग किंग्डम प्लांटे को यहां पर खतम करेंगे उसके बाद जो है बहुत सारे वीडियोस बनेंगे क्योंकि बहुत सारे अभी बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो क्लियर करना जरूरी है यह छोटे चोटे ट रही था इसको एंसर आप खुद से कर पाएंगे तर स्टार्ट करते हम लोग जीम्नोस परम से जैसा कि नाम से ही पदा चलता है जीम्नो एक ग्रिक वरड है जिसका जीम्नोस का मतलब होता है नैकेट ठीक है यानि बिदाव्ट कवर और सपर्मा मेंज होता है सीड जो इनका जो सीड था वो बिदाउट कवर था, सीड और बिदाउट फूर्ट सीड आर बिदाउट फूर्ट यह बिना फूर्ट के ही धर्दी पे आये थे, जिस तरह से प्लांट हमारा evolution में होते गया, evolve होते गया, तो सबसे पहले जो आया वो seeds की साथ तो gymnosperm आया उसकी बाद आया angiosperm जैसे evolve होता है ना कि generation दीरे-दीरे कैसे बढ़ रही है तो सबसे पहले जो plants का generation था उनमें आया था gymnosperm जो एसा था कि इनमें seeds तो होता था लेकिन fruits नहीं होते थे तो उनके seeds कैसे बन थे पालिनेशन की की बन थे पालिनेसिंट की किरिया इसमें कैसे की सहिवत्ट करने के लिए बनाते है trat जाई गोट हम जानते हैं जाइक बनाते हैं तो मेल और फीमेल जो जाएक जो मिलके जो बनाएं गजुँआठ अविबमेल जो मिल फीमैल गजुआ ईसके बाद बना सीच तो यह जो इम्ब्रोय था इसको प्रोटक्ट करने के लिए बना ताकि घू अब ये ऐसे ऐसे जगह में होते थे जहां पानी की कमी हो तो उस तरह से इस seeds को protect करने के लिए इस embryo को protect करने के लिए seeds आए ये जो seeds आए इसी से ही बहुत सारे जो subdivision में जहां पर ये seeds plants होते हैं यह seeds plants जिम्नो स्पाम आए और बहुत सारे plants बने जिसमें हम देवदार का ब्रिक्स जानते हैं पाइन जानते हैं यह सब क्या है जिम्नो स्पाम है जिम्नो स्पाम इस a subdivision of seeds plants seeds plants थे in which the seeds are seeds are naked जिसमें जो seeds था वो without covering था उसके ऊपर कोई fruits स्यूंताम नहीं था हम जब ये जंडेलीं जब फुरूट कहाते हैं तो इसके बीदर में सीट में लेकिन यहांपर इस तरह के प्लांट्स में शी जपीडाकर наша यह सीड्स किसली कवर करके आया यह सीड्स सिर्फ कवर यानि इंब्रोय को प्रोटेक्ट करने के लिए इंब्रोय को प्रोटेक्ट करने के लिए यह सीड्स आया ताकि जो पेर है वो एवर्ग्रीन और वूडी रहने के लिए जो इनका जो खुद का जो अस्तित वधाओ बरकरार रखने के लिए इस तरह से इन्होंने एक एवलूशन किया उसके बाद एंज्योऊशन में हम और अच्छे से जानेंगे कि वहाँ पर हमें fruits मिलेगा पर यहाँ पर हमें fruits नहीं मिल रहा है यह perineals होते हैं evergreen होते हैं और woody plant होते हैं casti होते हैं evergreen मतल हमेशा इनकी जो पतिया होती है हमेशा हडी होती है ट्रू रूट्स अब हम पहले देख कि पहले जितने भी हम पढ़ते कहाएं hang त्राइड़ो्फाइट ये इसमें उसमें आंके प्लिभर उसमें अधू रॉट्स मिला हमें क्या मिला मिला राजोर्स में था में यहुका अभगरीन है इसमें leaves भी मिला, हमें stems भी मिला और true roots भी मिला यह जो tap root था लेकिन जो जायलम और phloem में था इसमें जो वैसल से जायलम के जो वैसल से वो कमी थे जायलम वैसल नहीं मिला फ्लोम में इसमें जिसको कहते हैं वो absent था ठीक है तो gymnosperm में हम इतना कुछ यहाँ पर जाने जो tallest tree है इस अर्थ का जो इस अर्थ का जो tallest tree है वो भी एक gymnosperm ही है जिसको हम लोग कहते है coastal redwood tree वर्ड का अर्थ का जो tallest tree है वो है gymnosperm उसका नाम है coastal redwood tree यह याद रखिएगा ठीक है तो हम लोग क्या से यहाँ पर समझे कि कि gymnosperm के जो शरीर था वो सेप्रोफिटिक शरीर था यानि जो कास्टी होता था स्वतंत्र होता था और यह सदाभार होता था और पॉदू का जो सरीर होता था वो roots, steam और lips में बटा हुआ था विभक्त होता था इसमें मुशला जड़े यानि tap roots भी अब अच्छे से हमें मि कि लिए का था जएक उसमें जो था उसमें वेसलर्शाय लाक्स घंटी अिCमी अनकी और जो फजो सख को शिकाय में को का जाता है वह एपशेंट होता था लेकिन इनमें पर नहीं होती थी पतिया दो प्रकार की होती थी युरी राल्फ त्रा था और बड़ होता था और और पाइन लिख सकते हैं ठीक है उसके बाद आपने जो आते हैं एंजो इस पॉंम का जो शरीर होता था वह कैसा होता था पौदो का जो शरीर अब हमें इन से फिर से वाल हुआ हमने जैसे पढ़ा कि सीड आया उसके बाद सीड्स को कवर करने के लिए क्या है तो फूर्ट के साथ हमें क्या मिले हमें सुर्ड के साथ मिलें मिलें फ्लावर मिलें फ्लावर की बाद सी फ्लावर यहां पर हमें उसके में हमल्ने लगा था तो तो यह एवॉल्व होके आया तो जो शरीर था एंजो स्पॉम का वो पौदो का जो सरीर था वो वास्तवीक जड़ था जो रियल हमें मिला ट्रू रूट मिला हमें तना मिला और पत्या में भीभक्त मिला जो कि क्या थे एस्परोफाइट थे और जो टैप रूट और रेशेद तो खुआ है अब लोग आते हैं एंजो स्पॉम जिस तरह से घेवी गरीक वर्ड है जिसका मतलब होता है एंजियों का मतलब होता है कवर और स्परमा का मतलब होता है सीट थीक है तो एंजब डिवीजिन सीड प्लांट्स था इन विच शीड आर प्रोड्यूस इनसाइड फ की जजए सिर्स के साथ उनकी सीर्स बनते थे वह फुरूट्स के कवरिंग में होने लगें तो वह जो हम आज कल सितने में प्लांट कहां से आया और से इम्लोम कि देजमी सिख मिज़ काछु कुरण हुज सीट के बीतर हम मिलने लगे अब लैंजी इनके भीतर हम थावर्ट भी मिलने लगे थे प्रोड्यू शीट सरी इंके भीतर मिलने थे अंधुराइव यह उनल ज homework जब तो यह इस तरह कोई flower है और इस तरह के flower में आप देखे होंगे कि यहां पर एक yellow yellow color का इस तरह से बहुत पतली-पतली सी इस तरह से strength दीखने को मिलते हैं यह क्या होता है और यह जो भीतर की तरह जाएंगे इस तरह से ठीक है यह reduction मिलता है इसके भीतर हमें मिलता है जब इस यहां पर इक फुला हुआ सा इस तरह से पार्ट मिलेगा वह है भीतर मिलता है एंहीं भीतर जाते वो उनके द्वारा यह जो male जाइगोट है वो आता है और यह female जाइगोट दोनों मिलके बनाते हैं sorry male gamit और female gamit जो मिलके बनाते हैं वो जाइगोट बनाते हैं और इनके बीतर क्या होने लगा कि इंब्रॉय जो संचित होता था वो बनने लगा इस इंब्रॉय को फिर यहां पे ईह जो flower थे वो देखते हैं यहीं हिस्सा झो ओवडी बना ओब्री की ऊपर वाला जो यहीं हिस्सा था जहाँ पर इंब्रॉय संचित होता ग्रीया था और उसके बाद क्या होता था यह जड़ जाता है और हमें एक फ्रूट के रूप में मिल जाता है ठीक है तो यह जेनरली प्लीनेशन के द्वारा इस तरह से हमें फ्रूट्स भी मिलने लगे थे और उसकी बाद इसमें ही सबसे पहले ओवरी का निर्मान हुआ इस तरह के ही प्लांट्स में उसके बाद इसका जो जो सीड़ इंसाइड के भीतर क्या होता था वो अब अच्छे से प्रोटेक्ट होकर इंप्रॉई भी हमें सीड़ के भीतर भी मिलने लगा अब जैसे हमारा जो था तो में सकता है जो जायलाम और फ्लोयं थे वेसल थे जो वस्पूलर टीशम snम नहीं मिलते थे अब हम वैसल मिलने लगे थे और फ्लोयं में जो कंपेणियंस सा को सिखाए थी वही समय लेकिन अब इसके दो भाग में बातना पड़ा वह इसलिए कि तो प्रो Sh nay थे तो इनको दू भायों में बाठना पड़ा मेरा कि हम जानते हैं in मोज उआ exhibited नाम से बेंड तो जानते हैं तो जैसे डिफ기에 देखेंसे च्छ नेह banana आ जाएगा में हमें क्या मिला उसके इंप्राय में शुर्फ ईक ही बिज पत्र होता था यानि कोटीडला िए यह पाया जाता था ठीकिए और अंकूरन की फ्लच जरिए उसके अंकूरन के फल शुरूप । अंकास्मी तो आपको इस तरह से माली के पत्स और फूल में मांच से वेंज या से सांथ बहुता थिया वीतल वयरीक की भी लुबूरिruitनी जाल शाल फ्वर्य क्रफ़ सान सब्सक्राइब कर लिए जाल फीटी मिलती थ connected to sap पतिय को आकी फूल होगा, हमेंसा मॉनु कॉट क मॉनु कॉट का सुटिव होर्म leisurely Cool मॉनु कॉट का सौक्वाय का बमॉस निद क्उट कॉल, जुट के सबस्ट हमादा कि गभी दोШक मॉनोकॉक पतिया मॉनु कॉट को पतिया का सूक है था सुन्ही में हो गया है तो और जो समवहन वस्कुलर बंदल होता था बंद बिखड़ा बंद बिखड़ा हो स्कैटर होता था और जड़ों में जो था वो पॉलियार्क होती थी तो इस तरह से यह मोनोकॉट का डिफरेंसेस होके है यह हम डाइकॉट में जाएंगे तो इनके जो इंब्रॉय में कॉट्टी डेलनस होते थे वह दो होते थे ठीक है और बीज का जो मुलांकूर होता था वह अंकूरी थोकर मूसला जा रहे यह टैप रूट का निर्मान करती थी उसके बाद जो और पत्यों होता था पतिया क्या होती थी यह जो रैकिल्ट को रेक्टिपलेट् वेंटी लेंट्वी संपिल्ड एक जाता था और होते थे कुझ्श्याフyll प मैं अकाभी कॉतारन पर निर्मानकूरी बादने सोनाती भी साट तो मैंने पहले ही डाल रखे हैं आप जाके देखिएगा मैं डीटेल्स में डाल भूंगी उसका आप अच्छे से देख सकेंगे मैंने डिफ्रेंसेस पहले ही सोट्स के रुप में डाल रखे हैं इस तरह से आज हमारा इस तरह से बहुत सारे जो डिफ्रेंसेस थे बहुत सारे इसके बताने कि मुझे लगता है जरुवत नहीं पड़ेगी आपने अच्छा से इसको पढ़ लिया तो आप अपने आप ही डिफरेंस तैयार कर सकते हैं तो उसके बाद हम लोग मिलेंगे अभी है अभी यह हमने इतना दोर तक देखा अधि कुछ भी इससे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम होता है तो आप मुझे कॉमेंट सेकी से नहीं पोच सकते हैं मैं उसका एंसर करेंगे ठीक है चलिए ठीक से पढ़ाई करिए और बढ़ियां से स्टडी करिए अच्छे से समझ में आएगा बिल्कुल भी रटनी की जुरूतिनी क्योंकि साइन्स रटा नहीं जाता है बस याद हो जाता है ठीक है थैंक यू किप वचिंग बबाई